Gynecomastia surgery के 2 दिन के बाद कैसा लगता है चेस्ट में, gynecomastia surgery में कैसा स्कार आता है, 2 दिन के बाद या 4 दिन के बाद आप सर्जरी के बाद कैसा महसूस करेंगे और कैसा दिखेगा, आज मैं आपको लाइव एक पेशेंट का एग्जाम्पल दिखा रहा हूं कि ये क्या होता है और किस तरीके से हम यहाँ पे अहमदाबाद में मैं करता हूँ। ये प्रेशर गारमेंट पहनाया हुआ है, ये पेशेंट है जिसका परसों ही ऑपरेट हुआ हुआ है। आप देख सकते हो कि बिल्कुल भी कोई स्कार नहीं दिख रहा है, कोई भी रेडनेस नहीं है, कोई भी ड्रेन नहीं रखी हुई है हमने। बिल्कुल आज पेशेंट फॉलोअप में आया हुआ है। आप ये कंप्लीटली स्कारलेस की होल तरीके से हमने किया हुआ है। पेशेंट को अभी थोड़ा स्वेलिंग होता है पर बिल्कुल भी पेन जो होता है वो एकदम हल्का सा भी महसूस हो रहा है। आप देख सकते हो कि बिल्कुल भी स्कार इसमें नहीं दिख रहा है। सो ये स्कारलेस, की होल, ब्लडलेस और पेनलेस तरीके से किया गया हुआ प्रोसीजर है। दोस्तों ये खाली 60 से 90 मिनट में होता है, कंप्लीटली ब्लडलेस तरीके से होता है। मोस्ट ऑफ the surgery में 2 बूंद भी खून के हमारे नहीं निकलते हैं। तो वो टेक्निक ढूंढी है, वो ट्यूमिसेंट एनेस्थीसिया हम लोग इन्फिल्ट्रेट करते हैं जिसके कारण कोई ब्लीडिंग नहीं होता है, कोई ड्रेन भी नहीं रखना पड़ा हुआ है, एडिशनल इंसिजन भी नहीं लेते। सिंगल इंसिजन में लोग यहाँ से इंसिजन लेते हैं, यहाँ से इंसिजन लेते हैं, हम सिंगल की होल इंसिजन से करते हैं और उसमें भी जो स्टिच लेते हैं वो गलने वाला होता है। तो ये पेशेंट आज इधर अहमदाबाद में 2 दिन रुके थे, आए थे बाहर के स्टेट से, पर वो वापस इधर आने की भी जरूरत नहीं, कोई फॉलोअप नहीं, कोई ड्रेसिंग नहीं, कोई पट्टी नहीं करवानी, कोई टाके नहीं तोड़ने हैं, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं, इतने सिंप्लीफाइड में हो सकता है। पेशेंट सेकेंड थर्ड डे से अपना ऑफिस वर्क चालू कर सकता है और 2 से 3 वीक में हैवी जिमिंग भी चालू कर सकता है। तो दोस्तों कुछ भी कंफ्यूजन है आपको gynecomastia के रिलेटेड तो आप हमारी टीम का कांटेक्ट कर सकते हो, डेफिनेटली आपको हेल्प करने का ट्राई करेंगे। मैं एक बार फिर से आपको रिजल्ट दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हो कि कोई स्कार नहीं दिख रहा है, कंप्लीटली नेचुरल लुकिंग ये रिजल्ट है, 2 ही दिन हुआ हुआ है, है ना। तो ऐसा कुछ भी कंफ्यूजन है तो हम आपको हेल्प करेंगे। Thank you so much friends.